प्रदेश के सबसे बड़े जिला कांग्रा में 33 नई पंचायते बनाई गई है इन नई पंचायतों के गटन के साथ जिला में कुल पंचायतों का आंक्रा 781 हो गया है पहले जिला में 748 पंचायते थी जिला में नई पंचायतों के गटन की ड्राफ्ट अधिसुचन जारी कर दी गई है नई 33 पंचायतों का कटन जिला के लग्यानिवा इसवाली 16 पंचायत. पंचायतों को तोड़कर 33 नई पंचायते बनाई गई है जबकि पुरानी पंचायतें भी यता बत रहेंगी विभिन 36 पंचायतों को तोड़कर नई पंचायतों को गठन किया गया है नई पंचायतों के गठन को लेकर पंचायतों के लोगों से आपत्याब सुझाब मांगे गए है जिसके लिए साधिन का स्मय निर्धारित क्या गया है जिला पंचायत अधिकारी अश्वनी कुमार शर्मा ने कहा कि जिला कांगडा में 33 नई पंचायतों के गठन की ड्राफ्ट अधिसुचना जारे की गई है पंचायत के लोगों से आपत्याब सुझाब मांगे गए है साधिन के भीतर ये प्रक्रिया पूरी करके सरकार को रिपोर्ट पेजी जाएगी देखिए जिला कांगडा में 33 नई ग्राम सभाओं का जो सरकार की तब से 22 अगस्त को नोटिपकेशन जारे हुआ है उसमें गठन किया जा रहा है और ये ग्राम सभाओं जो हैं वो साथ विकासकंडों में बनाई जा रही है इसमें देरा विकासकंड की दस इंदूरा विकासकंड से दो नग्रोटा उसूरिया विकासकंड से दो नूरपुर से चार, रह से तीन, सुलह से नो और भभारना विकासखण से तीन नई ग्राम सभाओं का गठन किया जा रहा है जिला कांगडा में जो हमारा पिछली ग्राम सभाओं की संखेजी बो 148 थी अब 33 नई ग्राम सभाओं हैं इसमें और समले तो जाते हैं तो 33 नई ग्राम सभाओं के बाद जो है जिला कांगडा में पंचाईतियों की संखेज 780 हो जाएगी 22 अगस्त को सरकार के तर से पंचाईति राइड डिपार्मन के तर से अधिसूचना जारी की गई है इसमें 7 दिनों के अंदर अंदर ग्राम सभाओं के लोग जाँ जाँ ये नई ग्राम सभाओं बने उन लोगों के अपतियों तता सुझाव मांगेंगे हैं अपतियों और सुझाव जो है वो खंड बिकास अधिकारी के मादम से हमारे पास आएंगे हम उनको consider करेंगे देखेंगे किया-क्या पतियां क्या-क्या लोगों ने उसमें सुझाव दिये हैं उसके बाद जो है अंतिम फैसला जो है वो माननिया उपायुक्त मोदे लेंगे और उसके बाद जो है महरी स्पार्श जो है वो सरकार को जाएंगी और उसके बाद जो है वो पंचाईती राज डिपार्ट्मन जो है नेई ग्राम सवाओं का अधिय सूचना जारी करेगा